Hello guys, once again welcome back in my YouTube channel. So guys, इस वीडियो में हम telma 40 tablet पर डिस्कस करने वाले हैं। telma 40 tablet के यूजेस क्या है, इस tablet की डोज क्या है, इस tablet के प्रिकॉशन क्या है, इस tablet के साइड इफेक्ट क्या है और कॉन्ट्रा इंडिकेशंस क्या है, सब कुछ हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। सो गाइस, telma 40 के अंदर आपको telmisartan मिलता है जो 40 mg की स्ट्रेंथ में है और telmisartan ही एक मेन मॉलिक्यूल है इसके अंदर जो अपना थेरेप्यूटिक इफेक्ट देता है शरीर के अंदर। और गाइस, ये tablet शेड्यूल एच ड्रग की मेडिसिन है, मतलब बिना डॉक्टर के परमिशन के और बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के आप इस tablet को यूज़ नहीं कर सकते हैं। और गाइस, बात की जाए अगर इसकी प्राइस की तो ये ट्वेंटी tablet की इसकी पूरी स्ट्रिप आती है जिसकी प्राइस है दो सौ बीस रुपये और इस tablet को ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है। बात करते हैं इस tablet के यूज़ क्या है, तो इसके अंदर जो आपको telmisartan angiotensin receptor blocker class की मेडिसिन है। बात करते हैं इस tablet के क्या यूज़ है, तो इसे नॉर्मली डॉक्टर हाइपरटेंशन की बीमारी में प्रिस्क्राइब करते हैं। मतलब अगर किसी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है या उसका ब्लड प्रेशर अचानक बढ़ जाता है या उसको ब्लड प्रेशर बढ़ने की बीमारी है तो उन सब में इस tablet का इस्तेमाल किया जाता है। ये ब्लड प्रेशर को वापस नॉर्मल लाने के लिए इस tablet का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि एक एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर क्लास की मेडिसिन है जो हमारे ब्लड प्रेशर को वापस नॉर्मल कर देती है। साथ में इस tablet को हार्ट अटैक से बचने के लिए, स्ट्रोक से बचने के लिए, हार्ट फेलियर से बचने के लिए भी इस tablet का इस्तेमाल किया जाता है। और डॉक्टर इसे डायबिटिक नेफ्रोपैथी जैसी कंडीशन में भी इस्तेमाल करते हैं। डायबिटिक नेफ्रोपैथी एक किडनी प्रॉब्लम होती है जिसमें जो बॉडी का प्रोटीन होता है वो यूरिन के थ्रू बाहर निकलना शुरू हो जाता है, जिससे हमारी बॉडी कमज़ोर होने लगती है। तो इसे रोकने के लिए भी डॉक्टर इस tablet को प्रिस्क्राइब करते हैं। और गाइस, इसे आप ऐसा समझ लीजिए कि जो भी बीपी से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है उसे ठीक करने के लिए इस tablet का इस्तेमाल किया जाता है। बात करते हैं इस tablet की डोज क्या है, तो इसे खाना खाने से पहले या खाना खाने के बाद डॉक्टर इसे वन tablet पर डे, मतलब दिन में एक बार इस tablet को प्रिस्क्राइब करते हैं। आपको सिर्फ इसे दिन में एक बार इस tablet को लेनी होती है, खाना खाने से पहले या खाना खाने के बाद। और जो इसका एग्जैक्ट डोज होता है वो मेडिकल कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है पेशेंट की, कि पेशेंट का एज क्या है, पेशेंट का वेट क्या है, पेशेंट का जेंडर, पेशेंट का ब्लड प्रेशर क्यों बढ़ रहा है, कितना बढ़ रहा है, सब कुछ देखने के बाद डॉक्टर इसका डोज प्रिस्क्राइब करते हैं। और इसका जो असर होता है इस गोली का, ये तीन घंटे में इसका tablet का असर शुरू हो जाता है और चौबीस घंटे तक शरीर के अंदर इसका असर रहता है। बात करते हैं इस tablet के साइड इफेक्ट क्या है, तो अगर आप इसे शॉर्ट टर्म के लिए लेते हैं तो इसके कोई ज़्यादा साइड इफेक्ट नहीं है। अगर आप इसे लॉन्ग टर्म के लिए लेते हैं तो हो सकता है कि जो सांस की नली है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है, उसमें इन्फेक्शन हो सकता है, साइनस इन्फेक्शन हो सकता है, कमर में दर्द शुरू हो सकता है, डायरिया जैसी आपको प्रॉब्लम हो सकती है, पूरे चेहरे पर सूजन आ सकती है, आपका बीपी लो हो सकता है और किडनी से रिलेटेड प्रॉब्लम आपको शुरू हो सकती है।
बात की जाए इसके कॉन्ट्रा इंडिकेशन क्या है तो अगर आपको इस टेबलेट से एलर्जी है या सार्टन ग्रुप से telmisartan से आपको एलर्जी है किसी भी तरह की तो आप इस टेबलेट को इस्तेमाल ना कीजिए। और अगर आप प्रेग्नेंट है, ब्रेस्ट फीडिंग, तो आप तो इसे भूल कर भी इस टेबलेट को इस्तेमाल नहीं करना है। और इसकी स्ट्रिप पे ऑलरेडी वार्निंग दी हुई है कि अगर आप इस टेबलेट को लेते हैं और आपको अचानक प्रेगनेंसी डिटेक्ट होती है, अगर या आप अचानक प्रेग्नेंट हो जाते हैं तो इस टेबलेट को आपको फ़ौरन लेना बंद करना होगा, नहीं तो इस टेबलेट के बहुत बुरे साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। और इसे लीवर प्रॉब्लम और किडनी प्रॉब्लम में भी इस्तेमाल नहीं करते हैं, अगर आपको लीवर प्रॉब्लम है या किडनी प्रॉब्लम है। तो ये कंप्लीट डिटेल हो गई telma 40 tablet के बारे में। सो गाइस, इस वीडियो में इतना ही। ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much for watching this video.